नमस्कार, मैं हूं मृत्यूंजय पटेल और आप देख रहे हैं बैतूल जिले का सर्चेस न्यूस चैनल तापती अर्जुन आईए देखते हैं बैतूल जिले की आज की प्रमुक खबरे बैतूल पशुओं में लंपी डिसिस के द्रश्टिगत बैतूल जिले की संपुण सीमा छेतर में धारा 144 के अंतरगत प्रतिबंदात्मक आदेश किये गए जारी मीडिया से चर्चा में बैतूल कलेक्टर श्री अमनवीर सिंग बैस ने बताया संपुण बैतूल जिले में पशु मेले और हार्ट बाजारों को किया गया है प्रतिबंदित लंपी स्कीन डिसीज के जो केसे हमारे जिले में अभी देखने में आए हैं ये प्रमुक तह अभी भैस्दही क्षेतर में आ रहे हैं जिन 3-4 ग्रामों में समस्य में जादा है वहां के 5 किममेटर के दारों में हम वेक्सिनेशन का ग्राइब भी चला रहे हैं इसके साथ साथ जो पशु दाजार लग रही है पशुओं का जो ट्रंस्पोर्टेशन है और जो बॉडरिंग एरिया से पशुओं का आवा गमन है इसके उपर भी प्रतित अंधात में आदेश जाए हैं बैतूल जिले में भैस्दै के ग्रामेंट छेत्रों में लंपी वाइरस ने किया पशुओं पर अटेक लंपी वाइरस के चलते पशुओं हो रहे हैं बिमार अब तक इस बिमारी से 9 पशुओं की हुई मौत बैतूल विशेश समुदाय द्वारा सरकारी जमीन पर मस्दित और मजार बनानी को लेकर बजरंग दल संयुक्त मोर्चने बैतूल कलेक्टर श्री अमनविर सिंग पैस एवं बैतूल पुलिस अधिक्षक सूश्री सिमाला प्रसात को सोपा ग्यापन बैतूल तेमनी गाउं में पंचायत को कई बार आविदन देने के बाद भी नहीं बन पाई सड़क ग्रामीनों ने स्वयम के खर्चे से प्रारंब किया सड़क बनाने का कारिव वीडियो सोशल मीडिया पर हो रहा है बायरल बैतूल दस साल पुराने हीरन शिकार के मामले में जिला न्यायले ने ठानी गाउं निवासी एक बुजुर्ग के खिलाप जेल वारेंट किया जारी कल जिला चीकिस साले में उक्त बुजुर्ग का कराया गया मैडिकल बैतूल प्रभातपत्टन के अंभोरी गाउ में भतीजे ने फरजी दस्तावेज बना कर करीब 6 एकर जमीन पर किया कबजा पुष्टैनी जमीन सुनीता बरोदे इमला गाठे पूरन बचले और स्वरगी शामलाल बचले के नाम पर शामलाल बचले की मौत के बाद उनके बेटे अजय और विजय ने बनाए परजी दस्तावेज पीडितों ने कलेक्टर से की इस पूरे मामले को लेकर शिकायत क्या बैतूल जिले के अंदर किसी भी तहसिल की कोई प्रॉपर्टी जैसे खेत मकान या दुकान को आप बेचना चाहते हैं तो हम दिखाएंगे अपने चैनल पर आपकी एडवर्टाइस नीचे लिखे नंबर पर संपर्क करे बैतूल गौठाना इलाके में स्वास्थ विभाग द्वारा चलाया गया कोविड वैक्सिनेशन महा अभियान अभियान के अंतरगत स्वास्थ कर्मियों ने करेब सत्तर से अस्ती लोगों को लगाए टीके बैतूल कमानी गेट के पास यातायत पुलिस ने टू विलर बहांचालकों के खिलाब की चालानी कारवाई चालानी कारवाई करते हुए वसूल किया गया समन शुल्क मुल्टाई, मुल्टाई SDM राजनन्दिनी शर्मा पहुची ग्राम हीवर खेड, हीवर खेड में पानी की टंकी निर्मान को लेकर ग्रामिनों ने दर्च कराई आपत्ती, SDM ने किया समस्या का समधान मुल्टाई इंद्रगांदिवाड में सर्विस सेंटर के टीन खोल कर करीब पौने दो लाक रुपे की मशीनरी ले उड़े चोर छेत्र में लगतार हो रही चोरियों के बाद पुलिस की सक्रीता पर उठ रहे है सवाल मुल्टाई ग्राम खड़की पांडरी में पश्यों में हुई लंपी वाइरस की दस्तक लंपी वाइरस की दस्तक के बाद मुल्टाई छेत्र के पश्यों पालकों में मचा हड़कंप मुल्ताई सरकारी अस्पताल में अधूरे ICO के निर्मान को लेकर BMO श्री बारस करने ठेकेदार को दिये निर्देश अधूरे ICO यूनिट को हैंड ओवर करने के पहले काम पूरा करने के सम्मझ में ठेकेदार से की चर्चा आमला बोर्दे थना छेतर के अंतरगत एक गाउ से नाबालिक बालिका हुई लापता घर से बिना बताए चली गई नाबालिक परिजनों ने थानी में पहुँच कर शिकायत कराई दर्ज पुलिस कर रही है गुमचुदा नाबालिक बालिका की तलाश सारनी सदपुड़ा डेम के खोले गए साथ गेट एक एक फिट की उचाई तक गेट खोल कर 6000 क्यू सेक प्रती सेकंड तवा नदी में छोड़ा जा रहा है पानी बारी बारिश के चलते सदपुड़ा डेम के पिछले तीन से चार दिनों के खोले जा रहे है गेट सारनी सारनी पुलिस ने धारा 420 के आरोपी सुरेंद्र सिंका गोडोंगरी अस्पिताल में कराया मेडिकल जीवित पिता का बनाया था म्रत्यू प्रमान पत्र शाहपूर बरजोरपूर गाउ में चौपाल के सामने से अतिकरमन हटाने की मांग को लेकर कल ग्रामिनों ने शाहपूर की तहसिलदार एंतोनिया एकका को सौपा ग्यापन चौपाल के सामने जमकर हो गया है अतिकरमन शाहपूर नगर परिशत अध्यक्ष विक्की नायक ने धी जानकारी बताया नगर परिशत में 380 परिवारों के लिए प्रधानमंत्री आवास हुआ सुविक्रत मकान बनाने के लिए जल्द ही जारी की जाएगी राशी चिचोली कन्या हाइ स्कूल हॉल में कल जनजाती कारे विभाग के द्वारा ब्लॉक इस्तरी खेल प्रभारियों को दिया गया 3 दिव से प्रशिक्षन आठनेर एक्सलेंस स्कूल में 3 दिव से खेल रिफ्रेशिंग कोर्स का हुआ समापन पिछले 3 दिनों से ब्लॉक लेवल पर चल रहा था रिफ्रेशिंग कोर्स का शिविर तो ये थी बैतुल जिले की आज की प्रमुक खबरित मिलते नई खबरों के साथ तब तक के लिए नमस्कार